ही हाई गासवली फिर में आपका स्वागत है दोस्तों इस वक्त हमारे आसपास के किसी भी तेटर में जाएंगे तो साउच सिनेमा की कलकी लगी हुई है और इसका जो खुमार है अभी तक उत्रा नहीं है ऐसे में साउच सिनेमा से एक और ट्रेलर आ जाता है जी हाँ तमिल सि और अब यहाँ पर यह फिल्म कर रहे हैं और यहाँ पर मैं आपको बता दू एक चीज़ मुझे सबसे amazing, सबसे अलग लगी कि यार यह जो फिल्म है KGF पर based है, जी हाँ, कि जब हमने फिल्म देखी थी, राइट, रौकी भाई वाली उससे कुछ अलग, यानि KGF की जो कहानी चल रही है, जो स्टोरी लाइन चल रही है, जो रौकी भाई वाली थी, उससे भी पहले की जो कहानी है, इस फिल्म के अंदर दिखाई जाने वाली है, जी हाँ, एक ऐसा ट्राबल है, जो बहुत ही जादा संगश क कर रहा है, मैनत करता है, और उनकी जमीन को अंग्रेज जो है, अन्याय करते हुए हडप लेते हैं, क्यों? क्योंकि सोना निकालना है, जहां पर वो रह रहे हैं, वहां पर सोना है, अब ऐसे में क्या सिन्यारियों सामने आते हैं, वो अलग है, लेकिन ट्रेलर के अंदर जो सारी जानवर है, मतलब अलग लेवल का उन्होंने एक्टिंग की है, और जिस हिसाफ से जो सिन्नमाटिग्राफी नज़र आ रही है, मुझे बहुत ही लाजवाब नज़र आ रही है, तो उस जमाने के हिसाफ से के बारे में बताई जा रही है, यहां पर गोल्ड की एक्स्रेक्शन होती है, ठीक है, खुदा ही होती है, तो उससे रिलेटर यह कहानी है, अंग्रेजो का भी बहुत ही बड़ा इसके अंदर रोल होता है, तो अंग्रेजो का भी एक वो सब सीन्स वगएदा दिखाए गहे हैं, तो मुझे बहुत ही ज़द आ रहे हैं जो बहुत ही ज़्यादा impressive मुझे लग रहा है जो दोस्तों हमने ketchup देखा था वो एक fictional कहानी थी लेकिन यहाँ पर कुछ अलग ही level का कहानी है और इसके कुछ documented proof भी available है अगर आप देखोगे अगर किसी पुराने archive में जाकर आप देखोगे तो तो यह चीज यह setup जो है बहुत ही ज़्यादा interesting लग रही है मैं यह कहना चाहूंगा कि South Film Industry के जो directors हैं या फिल्मेकर्स हैं वो अलग level का सोचते हैं और यही वज़ा है जब भी वो film लेकर आते हैं तो लोगों को बहुत ही ज़ादा सोचने पर मजबूर करती है बहुत ही ज़ादा excited कर देती है curious कर देती है कि या वो क्या बना रहा है और यही ऐसा होता आ रहा है आप देख लोग कल की आई अब यहाँ पर यह फिल्म आ रही है तंगलान तो एक हिसाब से इंडिन सिनिमा को रूट से connected या फिर हमारे देश की इंडिजिनस जो कहानी होती है वो परोसनी का काम अगर कोई कर रहा है तो वो है साउथ फिल्म इंडिस्टी और यही बजा है कि साउथ फिल्म इंडिस्टी की जो फिल्में आ रही है लोग पसंद कर रहे है इस पूरे ट्रेलर के अंदर कोई भी आप character आप देख लो किसी में भी beautification करने की कोई ज़रूत नहीं की है beautify करने की ज़रूत नहीं की मतलब ऐसा उस जमाने का look है तो वो भी तोड़ा proper दाड़ी हो तोड़ा shame में हो तोड़ा ऐसा कुछ हो ऐसा बिलकुल नहीं यार मिट्टी लगी हुई है एकदम पसीने से लगपत बाल कहीं से भी उग रहे हैं look real and rugged look में नजर आ रहे हैं सारे के सारे कलाकार तो ये एक unique चीज़ हो जाती है और ये काफी realistic भी लगती है और हम बहुत ही ज़ादा connect हो जाते हैं मैं तो यार बहुत ही ज़ादा excited हूँ क्योंकि चिया विकरम की बहुत दिनों बाद अभी वापस एक pan-india film release हो रही है पुनिन सिन्वल आई थी और अभ यहाँ पर यह आ रहे हैं तो मज़ा आ रहा है और इसके बाद तो kangowa जैसे भी film आने वाली है चिया विकरम ने अपने character को लेकर जो transformation किया है वो काविल इतारिफ है मैं कहूंगा कि बहुत ही ज़ादा dedication दिखता है और वो character में भी नजर आ रहा है उनके काम में भी नजर आ रहा है तो overall दोस्तो trailer मुझे बहुत ही ज़ादा पसंद आया है एकसाइटिंग लगा है आपको कितना ज़ादा अच्छा लगा है यह trailer ज़रूर बताए दोस्तों हमारे comment section पर और दोस्तों देखते रहे आपका अपना channel filmy viewer this is Ravi Gupta signing off thank you so much for watching video I'll see you in the next video soon thank you bye